Welcome to my channel Quick N Tasty. आज हम बनाएँगे एक बंगाली डिश जिसका नाम है बैंगन भाजा। ये बन के सिर्फ पाँच से छः मिनट में रेडी हो जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लहसुन, मिर्ची, हल्दी और नमक को एक मिक्सर में अच्छे से स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। आप सिलबट्टे पे पीसना चाहते हैं तो बहुत अच्छा है। मैंने यहाँ मिक्सर में इसे पीसा है और इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लिया है, थोड़ा सा पानी डाल के। पानी ज़्यादा मत डालिएगा, अदरवाइज़ ये अच्छे से मिक्सर में पिस नहीं पाएगा। ये देखिए, मैंने इसका पेस्ट बना लिया है। अब मैं एक, एक बैगन मैंने सिर्फ यूज़ किया है। मैं इसे अच्छे से काट लिया है, मैंने मोटे पीसेस में काटा है, आप देख सकते हैं। फिर उसकी एक तरफ मैंने ये पेस्ट को अच्छे से लगा दिया है और तवे पे देसी घी में इसे रख दिया है। और रखने के थर्टी सेकेंड बाद मैं ऊपर की तरफ थोड़ा सा घी लगा के इसे पलट के फिर से सेकूंगी। हमारी फ्लेम मीडियम होगी। अब हम इसके दूसरी तरफ जिधर हमने पलटा है इसके ऊपर फिर से मसाला लगाएँगे और इसे ढक देंगे एक मिनट के लिए। एक मिनट के बाद हम इस ढक्कन को खोलेंगे और दोबारा पलट के दूसरी तरफ फिर से एक से दो मिनट के लिए इसे सेकेंगे। फ्लेम मीडियम रखेंगे, अदरवाइज़ ये बैगन जल जाएगा। मीडियम रखने पे ये एकदम कुरकुरा सा सोंधा सा रेडी होगा। ये देखिए, हमारा एक तरफ रेडी हो गया है। अब हम इसे पलट के दूसरी तरफ दो मिनट के लिए ढक के रख देंगे। ये दो मिनट बाद हमारा बैंगन भाजा एकदम से रेडी है। हम इसे सर्विंग प्लेट में सर्व कर लेंगे और इसे दाल चावल या रोटी के साथ खाएँगे। बहुत ही टेस्टी है, यकीन मानिए, इसे ज़रूर बनाइए। ऐसी झटपट टेस्टी वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। Thank you so much.